हेलो गाईज, वेलकम टू लश्मी स्पूर्डवर्ड, आज मैं मसाला मुंफली नमकीन की रेसीपी आप सब के सामने लेकर आई हूँ, इसे बनाते कैसे हैं, तो आप लोग बिना इसकिप के हुए पूरी वीडियो जरूर देखिएगा, डेफनेटली मार्केट जैसी बनेगी उसमें कोई भी गलती नहीं होगी, और इसे आप लंबे टाइम तक इस्टोर करके रख सकते हैं, तो पूरे टिप्स एंट्रिक्स के साथ बताऊंगी, लेकिन उसके पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूंगी, कि अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक् पूती से बना रहे, इस नमकीन को बनाने के लिए आप बड़े दानों की मुमफली भूल करना लीजेगा, सबसे पहली टिप्स में आपको बतारी हूं, क्योंकि उसमें कड़वापन रहता है, इस मुमफली को बनाने के लिए आप एक घुंगरू नमकीन आते हैं, मुमफली आती है, उसे आप जब भी लेने जाए मार्केट में तो आप ये कहिएगा कि मुझे घुंगरू मुमफली दीजे, क्योंकि वो मीठी होती है, हाँ छोटी जरूर होती है तो लेकिन उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है, तो आप वही मुमफली लाकरके उसी से नमकीन मना पिर आप देखिएगा कि आपकी नमकीन कितनी बढ़िया बनती है, मार्केट से भी अच्छा, अच्छी है, तो फ्रेंड्स आज की रेसीपी जो है, तो आप लोग मेरी वीडियो को बिना इसकी क्विच जरूर देखिएगा, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं, मसाला मुम तयार कर लेते हैं, काली मिर्च पाउडर, अमचुर पाउडर, काला नमक, कश्मीरी लाल मिर्च और चाट मसाला पाउडर, अब सारे मसालों को एक साथ मिला दीजेगा, तो नमकीन पर लगाने वाला मसाला बनकर तयार हो जाएगा, क्योंकि बाद में आपको मसाला बनाने क बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलेगा तो यह प्रोसेस पहले कर लीजेगा अब चलिए मूंगफली को अच्छे से वाश कर लेते हैं यहां पर मैंने 200 ग्राम मूंगफली ली है इसे घुंगरू मूंगफली करते हैं यह काफी मीटी होती है साइज में थोड़ा सा छोटी होती है अब इसे आप कम से कम दो बार अच्छे से वाश कर लीजेगा जिससे की उपर इसके उपर जो भी गंदगी या डश्ट लगी हो अच्छे से निकल जाए इसे आप बना करके काफी लंबे टाइम तक के लिए इस्टोर कर सकते हैं तो आप लोग बीना इसकिप के हुए पूर दोरी बेशन, दो चम्मच चावल का आठा, एक चम्मच गरम मसाला और ये आधा चम्मच नीमबू सत इसे सिट्रिक एसिड भी कहते हैं आधा चम्मच चिली फ्लेक्स, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर और चुटकी बेकिंग सोडा, ये थोड़ा सा रेट फूट कलर है, क्योंकि नमकीन का कलर कुछ ऐसे ही होता है, अगर आपके पास हो तो डाल ये नहीं तो इसकी भी कर सकते हैं, अब सभी चीजों को अच्छे से मिला दीजिए, सारे मसाले अच्छे से मिल गए हैं, अब ये आप मूफली को डाल दीजिए, अब इसको अच्छे से कवर करिएगा, पूरा अच्छे से कोड हो जाए इस तरीके से, अभी पानी बिलकुल भी न डालिएगा, जब अच्छे से मूफली कोड हो जाए, तब आप इसमे थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके, कि सारा मसाला बेशन मूफली पर अच्छे से लिपट जाए बस इतना ही गीला करना है आपको कोई घोल कुछ भी नहीं तयार करना है अब इसे आप एक बड़े बरतन में निकाल लीजिए और अच्छे से मिला दीजिए कि सारा बेशन मसाला मुगपली पर अच्छे से लिपट जाए अगर आप इस तरीके स तो आपको कड़ाई में एक भी मुपली अलग करने की जरूत नहीं पड़ेगी अब चलिए तेल को पहले गरब होने के लिए रख दिया था एक मुपली डाल कर चेक करते हैं बस दो-दो मुठी आप इसमें यही पोटेट मुपली डाल दीजेगा और इसे लो टू मीडियम पर ही तलिएगा शेड़िएगा बिल्कुल भी नहीं बस हलका हलका चमश चलाईएगा आप खुद ही देखेंगे कि कितनी बढ़िया नमकीन बनकर तयार वो रही है और यह देखें फ्रेंट्स मुपली अच्छे से तल गई है और काफी कुरकुरी है अब इसे निकाल करके तुरंत आप जो मसाला बनाये थे ना उसे थोड़ा-थोड़ा मिलाते जाईएगा इसी लिए पहले मसाला बनाकर रख लेते हैं क्योंकि इस समय थोड़ा सा आयल गीला होता है तो मसाला अच्छे से चिपक जाएगा अब चलिए दुबारा भी इसी प्रकार से तलने के बाद फिर मसाला मिला देते हैं अब बाकी बची हुई मूपली इसी प्रकार से हम तल लेंगे तो अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए जिससे की इसी प्रकार की अच्छी से अच्छी रेसीपी मैं आप सबसे इसे बनाना बहुत ही आसाल है बस थोड़े से टिपसेंट्रिक्स की जरूरत है तो देखिए कितनी आसानी से मसाला मूफली नमकीन बनकर तयार हो गई है और आप देख सकते हैं कि तेल भी कितना साफ है और कितनी क्रिस्पी बनी है मैं आपको इसकी आवाज भी सुना रही हू सभी पर अच्छे से मसाला दीजेगा बहुत ही क्रिस्पी बनी है मैं आपको एक दो खा करके भी बताऊंगी और कितना बढ़िया होट हुआ ये आप देख सकते हैं तो है ना बिलकुल मारकेट जैसी तो फ्रेंट्स आप लोग भी इसी प्रकार से इस नमकीन को बनाईए ख रेसीपी पसंद आती है तो एक बार मेरी कोई भी रेसीपी उठाके जरू प्राई करिएगा मिलते हैं नेक्स्ट रेसीपी के साथ तक तक के लिए थैंक्यू